हेलो फ्रेंट्स मैं आपका दोस्त निगतांग मुगा और दाजोकेशन अकेर्णि में आपका स्वागत है फ्रेंट्स एक्सल को सीखने की स्रीज का जिमारा लेक्षर का टोपिक है काउंटी फॉर्मूला हम देखेंगे कि किस तरीके से काउंटी फॉर्मूले का यूज किया मैंने आपर एक डेटा बनाए हुआ है जिसमें मैंने आपर एंपलोई के नेम सीर नंबर के जैंडर मंडे से लेकर सरड़े का अटेंडेंस लगाए हुआ है और ज्यादा मैंने कुछ किया नहीं है तो इसमें हम काउंटी फॉर्मूले का यूज करना सीखेंगे तो सबसे प मतलब कि काउंट फॉर्मूला क्या करता है मैंने पेशे लाग चला है मतलब गिनना कि गिनो इफ मतलब कंडीशन कि इफ माने यदी यदी माने कंडीशन मतलब कि गिनो डेटा को एक कंडीशन के साथ तो यह काउंट फॉर्मूला और इफ फॉर्मूले को मिला कर बना गया है single condition के बेस पर तो आप use करोगे count फोर्मूला हमने count में बिना condition के हम सिधा count करते है numeric values को count A के अंदर हम क्या करते है numeric or alphabetical count करते है बिना किसी condition के count blank के अंदर only blank cells को count करते है बिना condition के तो count if जो formula दिया गया है ये count और if को मिला कर दिया गया count माने क्या होता है गिनना if माने क्या होता है if क्या हमारा एक logical condition के लिए apply किया आता है तिक कि if यदि ये हो तो ये हो जाए नहीं तो ये हो जाए इन दोनों को mix कर दिया formula को कि अब अगर हमें अपने data में कुछ counting करनी है data को count करना है गिनना है लेकिन है condition के base पे तब हम use करेंगे count if formula simple की count if formula यूज किया जाता है गिनने के लिए data को count करने के लिए single condition के base पर और जो count ifs होता है कि multiple condition के base पे अगर आप data में से कुछ count करवाना चाहते हो तो हम use करते है count ifs formula c-o-u-n-t-i-f-s count ifs तो हमारा जो selection का topic वो count if इसके base पे एक single condition के base पे कैसे की नहींगे देखे suppose कुर हमारे पास एक यहाँ पर एक condition है कि मुझे count करना है कि Monday को कितने mail present थे अब देखो यहाँ पर single condition की बात कर रहे थी और single condition की जहाँ पर बात आएगी और जहाँ पर हमें data को count कराना होगा तो हम use करेंगे count if अब हमारे पास एक condition आया उसका नाम है कि मुझे data को count करवाना है मुझे यह पता करना है कि Monday को कितने लोग present हुए तो हम क्या करेंगे हम लगे equal c-o-u-n-t-i-f count if bracket open अब देखे पहला जो यह argument ले रहा है range ले रहा है कि मैंने बोला कि मुझे गिनके बताओ कि हमारे स्कूल में कितने लड़के हैं तो मैंने आप एक condition दी कि स्कूल में कितने लड़के हैं अब सभी स्कूल के लड़कों को गिन लेंगे तो answer निकल जाएगा अगर मैं यहाँ पर यह बोलो कि मुझे सिर्फ पांच फुट वाले लड़के गिनके बताओ तो एक सिंगल कंडीशन के बेस में हम काउंट कर रहे हैं तो रेंज हमारा वो होता है कि जिसमें से हमें डेटा काउंट करना है हमारे डेटा कि डेटा कितना बड़ा डेटा है अब suppose करो अगर मैं किसी परसन को बोलता हूं कि मुझे स्कूल में बच लड़के गिनके बताओ कितने हैं अब स्कूल में अब परसन बोल सकता है मैंने बोला कि स्कूल में गिनके बताओ मेरे स्कूल में या दिल्ली में चितने स्कूल है वे सारे स्कूल में ठीक है और रेंज क्या किसमें से फाइंड करूगा मैंने बोला इसमें से फाइंड करूँ ये है मेरी रेंज इसमें से आप फाइंड करूँ कि कितने अपसेंड ते रेंज दे अब कोमा क्रिटारिया मतलब की कंडिशन अब क्या फाइंड करना आपको क्या चाहिए आपको मुझे चा तो यहाँ पर मैं एक कंडिशन दे रहा हूं डबल कोटिशन मार्क में कि मुझे जितने भी पी है मतलब प्रजेंट वो काउंट करो ब्रैकेट बंद किया और एंटर तो आप देख सकते हैं कि मंडे को दस परसन परजेंट हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस इस तरिके से ठीक है अब मुझे कांट करना है कि हमारे औस फैसके अंदर ही काम करना इस फॉर्मिले को गोंगा pouvाजित इस तारी के एक सैल भी स्लेट इस तरिका से यहाई कर लिया मैंने यहां कर लेते हैं ब्रैकेट करने अब हमने जो blank cell लिया था मतलब हमीं cell के अंदर एंटर करेंगे मुझे male करो कितने है10 अच्छा female देखो कितने है female 3 है तो कितना आसान थरीके से मैंने इस फन्लोंग अप्लाई किया आप ब्लेंग सेल मैंने जो मेरा स्क्री जो parameter था क्रिटेरिया कि मुझे क्या find करना है आप क्या चाहते हो ढूंडना उसमें मैंने enter यहाँ पे ना value करके मैंने यहाँ एक blank cell को दे दिया तो अम मुझे अगर मुझे अगर मैं ऐसा नहीं करता blank cell मैं नहीं देता है जो बार-बार formula को f2 press करके edit करना पड़ता हूं डबल कोटिशन मारक हूं जो मैंने message दिया ताकि male or female को change करना पड़ता तो आप इन दोनों तरीके से इस formula को apply कर सकते हो ठीक है कि counting formula यूज क्या जाता है गिनने के लिए data में से कोई particular चीज को based on a single condition तो आयोग फ्रेंड से वीडियो आपको पसंद आयोगी अगर पसंद आए तो इसको like करे comment करे share करे अगर इस चैनल पर आप नहीं है तो प्लिस और सब्स्राइब करो bell icon जो रूल प्रेस करो ताकि मेरे हर एक